Hello friends, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे structure of leaf के बारे में यानि पत्ती की संस्रा के बारे में तो सबसे पहले देखते हैं कि पत्ती जो है या leaf जो है वो stem से attach होती है और stem के जिस पार से leaf attach होती है उस पार को कहते हैं node या जिस पार सी leaf का origin होता है उसे कहते है node ठीक है और इसी node के आज़ पास दो small structure आपको यह दिखाई दी रहे हैं इसको कहते है इस्टिपूल्स इसी इस्टिपूल्स की present और absent के कारण leaf जो है stipulated और x stipulated कहला दिया है तो जिन leaf में stipules present होते हैं उस leaf को कहते हैं stipulated leaves और जिन leaf में stipules absent होते हैं उस leaf को कहते हैं x stipulated leaf ठीक है friends next है जब stem और leaf आपस में एक दूसरे से attach होती है तो वह बीज का part कहलाता है petal petal को कहते हैं dental ठीक है next है इसी dental से लगी हुई एक main जो rib जिसको midrib का जाता है यह जाती है और यह जो है leaf को support provide करती है ठीक है और इसी midrib के आस पास और छोटी छोटी midrib पाए जाती है जिनको कहते हैं when यह भी leaf पो support provide करती है next है leaf का यह जो greenish part आप देख रहे हैं इसको कहते है leaf lamina यह वह पार्ट होता है जिसमें photosynthesis की process होती है और leaf जो है बोजन का निरमाण करती है ठीक है next आप यहाँ पर देख रहे होंगे blade यह blade इसलिए का गया है इसमें blade-like shranshna का structure बन रहा है यह blade-like shranshna दिखाई दे रही है और यह इसलिए दिखाई देने की leaf अपने आपने एक self defense का काम करती है तो इसे कहते है blade next है tip tip leaves का end और सबसे top part होता है जिसमें से कुछ alkyloids या chemical का secretion होता है ठीक है friends और इसी leaf में हम देखते हैं कि छोटे पूर पाये जाते हैं यानि जिनको कहते हैं पान रंद्र इन पान रंद्रों के कारण बोजन का निर्मान होता है इसमे इस्टोमेटा होता है जो कि open और close होते हैं तो यह काफी बड़ा topic है जीप में chlorophyll भी पाये जाता है तो यह सब का discussion हम प्रान फिज्वॉलोजमें प्रांगे तो हमारे साफ बने रहे हमारे वीडियो को देखते रहे है शेर कीजिए झाल झाल